हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का। मैं NKTulsi। जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल पर chemistry से रिलेटेड वीडियो अपलोड की जाती है। आज के वीडियो लेक्चर के अंतर्गत मैं आपको कुछ ऐसे important questions आपको देने जा रहा हूं जिससे, जिसकी तैयारी करने के बाद आपको किसी प्रकार का एग्जाम में दिक्कत नहीं होगी और आप सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर कर आ जाओगे। Chemistry in everyday life, दैनिक जीवन में रसायन ना, बायोकेमिस्ट्री है। इसका जो important question है जो इसमें से हर साल पूछा जाता है, और चाहे बिहार बोर्ड हो, चाहे झारखंड बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, स्टेट बोर्ड हो या सीबीएसई बोर्ड हो, इसी क्वेश्चन के इर्द गिर्द क्वेश्चन रहता है। आशा करता हूं कि इतने आप कर लेंगे तो आपको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। बस इतना सा क्वेश्चन कर लीजिए, इस चैप्टर से आपको आराम से 3 से 4 नंबर आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ है, कहता है कि निम्नलिखित को उदाहरण देकर वर्णन या परिभाषित करें। मतलब ये जो क्वेश्चन जो होता है 2 नंबर का आता है, ठीक है, इसमें डिफिनेशन देना होता है एग्जाम्पल के साथ। ठीक है, आप अगर इसे इतना याद कर लोगे तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगा। आप कहोगे इसका आंसर हमें चाहिए तो दूसरे वीडियो लेक्चर में आपको हम इसका पूरा आंसर आपको हम प्रोवाइड कर देंगे। तत्काल बस आपको important questions आपको हम प्रोवाइड करने जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें है, कहता है कि प्रति अम्ल ना, एंटासिड क्या होता है। प्रति अम्ल क्वेश्चन है, प्रतिहिस्टामिन है, प्रशांतक है, दर्दनाशक है जिसको एनाल्जेसिक कहते हैं, निद्राकारी दर्दनाशक मतलब स्वापक, नार-, नारकोटिक एवं अस्वापक है, नॉन नारकोटिक, ज्वरनाशी है, एंटीपायरेटिक, प्रतिजैविक, एंटीबायोटिक, प्रतिरोधी या प्रतिरोधी जिसको हम एंटीसेप्टिक कहते हैं, विसंक्रामक या रोगाणुनाशी, डिसइंफेक्टेंट, गर्भ निरोधक औषधि, एंटी फर्टिलिटी ड्रग, कृत्रिम मधुरक, artificial sweeteners and food preservatives और एंटी मलेरियल। देखिए ये सारे क्वेश्चन जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से बहुत ज़्यादा अगर इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन तो आपको कौन कौन सा है मैं आपको उसमें सारे टिक लगा देता हूँ। देखिए एंटासिड है ना, एंटासिड, एंटासिड होता क्या है, जब पेट में एसिडिटी बढ़ जाती है तो उसको, आ, दूर करने के लिए, ठीक करने के लिए हम मेडिसिन का प्रयोग करते हैं। जैसे इनो हो गया, पुदीन हरा हो गया, आ, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हो गया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया, ठीक है, रेनिटिडिन जिसको बोलते हैं ना, ये सब इसके अंतर्गत आता है। प्रतिहिस्टामिन, एंटीहिस्टामिन ना, प्रतिहिस्टामिन, प्रशांतक, प्रशांतक भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। अगर आप इसका डिफिनेशन, इसका एग्जाम्पल, किसमें, किस बीमारियों में इसका मेडिसिन का उपयोग किया जाता है, अगर इतना आपको समझ में आ गया, याद आ गया, याद कर लिए तो आपको किसी प्रकार दिक्कत नहीं होगा। फिर उस, उसके बाद आपको क्वेश्चन करता है एनाल्जेसिक। देखिए इसमें होता क्या है, कभी-कभी एनाल्जेसिक को hindi में करके, hindi में लिख कर आपको देगा एग्जाम में, आप वहाँ कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए आपको इंग्लिश इसका hindi दोनों याद रखना है ना। तो दर्दनाशक आपका है यहाँ एनाल्जेसिक।
नारकोटिक नॉन नारकोटिक ये भी याद रखना। ज्वरनाशी एंटीपायरेटिक, इसका कहता है एंटीपायरेटिक का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो बुखार में ना, शरीर का टेम्परेचर दूर करने में, जैसे पैरासीटामोल हो गया, तो एंटीपायरेटिक, एंटीपायरेटिक हो गया। प्रतिजैविक एंटीबायोटिक ना, एंटीबायोटिक का डिफिनेशन एग्जाम्पल विद ना, आप इसको तैयारी कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका इसमें कहता है कि प्रतिरोधी मतलब एंटीसेप्टिक क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट दोनों को एक साथ आप याद रखोगे, हमेशा याद रखना। एंटीसेप्टिक जो होता है सूक्ष्म जीवाणु वृद्धि को रोकता है या उसको किल कर देता है, मार देता है ना, लेकिन हमारी बॉडी के लिए सेफ होता है। विसंक्रामक जो होता है वो मैक्रोबैक्टीरिया को किल कर देता है, लेकिन हमारी बॉडी के लिए सेफ नहीं होता है, ठीक है। तो विसंक्रामक प्रतिरोधी और विसंक्रामक दोनों याद रखना आप। गर्भ निरोधक औषधि क्या होता है, जनसंख्या कंट्रोल करने के लिए जिस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है वो गर्भ निरोधक औषधि कहलाता है, ठीक है। ऐसा या सब, आप ये सब याद रखना, ठीक है। कृत्रिम मधुरक क्या है, आर्टिफिशियल स्वीटनर्स क्या होता है, जो प्राकृतिक, जो बहुत, जो मिठास में बहुत ज़्यादा होता है इसका, लेकिन इसमें कार्बोहाइड्रेट शून्य होती है, ठीक है। जैसे सैकरीन हो गया, स्मार्ट एस्पार्टेम हो गया, एलिटेम हो गया ना, ये सब जो है कृत्रिम मधुरक होता है, ठीक है। मैं इसका क्वेश्चन का आंसर आपको हम भी प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है खाद्य परिरक्षक क्या होता है ना, जो किसी खाद्य पदार्थ को बहुत दीर्घकाल तक सुरक्षित रखना, रखने के लिए जिस मेडिसिन का, जिस खाद्य रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है उसको खाद्य परिरक्षक कहते हैं, ठीक। जैसे आपको मान लीजिए चीनी हो गया, नमक हो गया, मिथाइल, मिथाइल फिनॉल हो गया, क्या कहते हैं ये वनस्पति तेल हो गया, सोडियम बेंजोएट हो गया, ये सब खाद्य परिरक्षक के अंतर्गत उसका एग्जाम्पल आता है। तो आप ये सब याद रखना, खाद्य परिरक्षक बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कहता है आपका, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ है, कहता है कि टिंचर आयोडीन क्या है और इसका उपयोग क्या होता है ना, टिंचर आयोडीन क्या है, इसको याद रखना, टिंचर आयोडीन, टिंचर आयोडीन क्या है। डेटोल का प्रमुख संगठक क्या होता है, ठीक है, मतलब डेटोल किससे मिलकर बना हुआ होता है। उसके बाद आपका है एस्पिरिन और पैरासीटामोल का रासायनिक नाम एवं सूत्र लिखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, एग्जाम में इसका अधिकांश आपको रासायनिक नाम ही आता है, अगर इसका फॉर्मूला कहेगा लिखने के लिए तो आप लिख सकते हो, ठीक है। अगर कहोगे तो इसका आंसर हम आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि एस्पिरिन हार्ट अटैक मतलब दिल के दौरे में, दिल के दौरे से बचाव में सहायक होता है, क्यों होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है एस्पिरिन खाली पेट नहीं लेना चाहिए, क्यों नहीं लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है मधुमेह रोगी को प्राकृतिक मधुरक खाने के बजाय कृत्रिम मधुरक पदार्थ लेने की सलाह दी जाती है, क्यों दी जाती है। अगला क्वेश्चन है एक ऐसा पदार्थ को उदाहरण दे जो प्रतिरोधी मतलब एंटीसेप्टिक, प्रतिरोधी बोलिए या प्रतिरोधी बोलिए, एवं विष संक्रामक दोनों प्रकार से प्रयोग में लिया जाता है, तो ऐसा कौन सा पदार्थ है, ठीक है, वो है फिनॉल है ना, फिनॉल हमेशा याद रखना।
ठीक है, तो डिटेल्स इसका कहोगे तो हम बता देंगे आपका आंसर। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक क्या है? <clears throat> चलिए, ये सारे क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर इतना कर लेते हो तो आशा करता हूं कि आपको किसी प्रकार का क्वेश्चन का दिक्कत नहीं होगा इस चैप्टर से। इस चैप्टर से तीन नंबर आसानी से उठाया जा सकता है। बस आप खाली इतना याद कर लीजिए, इस जितना भी आपका है डिफिनेशन है एग्जाम्पल सहित, और किस किस प्रॉब्लम में किस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है, रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है, आप अगर इतना कर लीजिएगा तो आपको तीन नंबर आसानी से आ जाएगा किसी भी स्टेट बोर्ड एग्जाम में। Thank you, God bless you, bye bye.